नमस्कार दोस्तों मैं बाल मेनों विशिश अग्य डॉक्टर नेहा मैता आज आपके सामने फिर हाजर हूँ एक बहुत ही चर्चित मुद्धा लेकर हमें ऐसा क्यों लगता है कि बच्चों को कामी क्या होता है खाना मदस बनाके दे रही हैं हम सारा समय तुम्हारे आगे देलते रहते हो सरफ दिन में एक या दो घंटा दूमें पढ़ाई के लिए बोलते हैं वो भी तुम क्यों नहीं कर पाते हो यूजली पेरेंट्स इसी चीज की कश्म कश्में गूमते रहते हैं कि बच्चा पढ़ता क्यों नहीं है हम बाकि सारी सुविदाय उन्हें समय से देते हैं सारी फेसिलिटीज प्रोवाइड करते हैं सौ में से दोस्तो परसेंट अपने बच्चे को देने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन फिर भी वो पढ़ क्यों नहीं रहा है उसकी स्कूल से रेगुलर्ली कंप्लेंस क्यों आ रही है क्यों वो अच्छे से परफॉर्म नह आने वाली हूं जैसे ही आप इने समझ जाएंगे जब आप इस वीडियो को अन तक देखेंगे तो आप समझ पाएंगे कि बच्चा भी खाली नहीं है उसके पास भी बहुत सारी और जिम्मेदारिया हैं जो उसे निभानी होती है लेकिन ये क्या है कैसे है और बच्चों का वीडियो को लेकर आपके सामने आ सकों तो चली आप जानते हैं कि बाल मनोविज्यान है अगर आपको लगता है कि मैं एक माता भी हूँ एक वाइफ भी हूँ किसी की बेटी भी हूँ किसी की बहु भी हूँ किसी की सिस्टर भी हूँ तो बहुत सारे रोल्स जब मैं अपने calculate करती हूँ, हमें भी ऐसा होता है कि हम सूचते हैं कि मेरे को ये काम करना है, ये काम करना है, तो इसे हम बोलते है, role conflict, हम अपनी दोनों roles के बीच में अटक जाते हैं कि हमें कौन सी चीज को कैसे implement करना है, तो जब हमें ऐसा होता है, तो हमें ऐसा क्यों लगता है कि हमारे बच्चे के पास तो ये रोल्स होंगे नहीं, समझने की कोशिश करें आपका बच्चा भी अगर किसी का बेटा है, तो शायद एक टीचर का स्टूडेंट है, हो सकता है कि वो अपने डांस टीचर का परफॉर्मर हो, एक डांसर हो अपने ग्रांड फादर का ग्रांड पेरेंट हो, अरे बच्चा तो तभी कन्फ्यूज हो जाता है अगर उसकी दादी ने कुछ और बोला और मा ने कुछ और बोला तो बच्चे का भी अपना मनोवे के नहीं आपाया है, या आज उदास है, या मायूस है, या इतने एनरजी के साथ नहीं खेल रहा है तो उसका कारण सिरफ और सिरफ उसकी नौटेनेज या उसका ड्रामा नहीं हो सकता है, कभी कबार हो सकता है कि वो अपने जिन्दकी के दोनो पहलों में, दोनों रोल में कन्फ्यूस हो, तो इसी कारण वो इस तरह का behavior portrait कर रहा है, तो कोशिश करें इन कारणों को जानने की As a teacher हो सकता है, हम लोगों के बास इतना समय नहीं होता, कि हम हर बच्चे को लेकर उस बात को discuss कर सकें लेकिन अगर हम थोड़ा सा समय निकाल पाएं, तो हम बाल बनो विज्ञान के बारे में, बच्चे की अंदर चल रही, physical और mental problems को assess कर सकते हैं Similarly, अगर आप मदर हैं, तो थोड़ा सा समय बच्चे के साथ बैठें, उसकी भी बहुत सारी जिम्मेदारी और responsibility हैं, discuss करें हो सकता है, उसके अंदर एक internal conflict, एक internal द्वन भी आई कुंठा चल रही है, उससे उसे निकालने की कोशिश करें, बच्चा छोटा जरूर है, ego जरूर है लेकिन roles की problems, responsibilities या किसी भी जवाबदारी बच्चे में भी है, तो उसे समझे, बच्चे को धीरे धीरे उस mental state से निकालें, ताकि आगे किसी भी तरह का aggression, behavior, पढ़ाई पर concentrate ना करना, या किसी भी तरह का जुझलाना, irritation, इस सब चीजों से उस निकल पाए, और इस तरह का behavior वो आगे लंबे समय तक ना दिखा पाए, तो जितनी जल्दी आब आल के मनो विज्ञान को समझेंगी, उतने बहतर तरीके से आप खुद की लाइफ भी, as a parent भी बेटर कर सकती हैं, और बच्चे को भी बेटर तरीके से समझ कर एक अच्छी parenting को implement कर सकती हैं, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेर करें, मेरे चानल को सब्सक्राइब करें, और parenting से related, अगर आपको किसी भी चीज की कोई issue हो, आप मुझसे discuss करना चाहती हैं, तो MyFit Brain Clinic, आप मेरे से discuss कर सकती हैं, नीचे details आपको सारी दे रखी हैं, मेरे facebook page की website की, मुझसे बात करें, शेर करें, हो सकता है मेरी कुछ advices, आपको मदद कर सकें, एक अच्छा parent बनने में, तो आगे हम मिलते रहेंगे, हम discuss करते रहेंगे और बहुत सारे topics, इसके लिए आपको मुझे subscribe करना पड़ेगा, तो bell icon को press करें, हमारे channel को subscribe करें